ना अतीत में रहो ना भविश्य में, वर्तमान में हैं सारी शक्ती, इसे और सिर्फ इसे जीओ, छोड़ दो अपेक्षाओ की आ सकती। मनुश्य जीवन एक संतुलन का खेल है, कल के लिए तैयारी करो, मगर सिर्फ इतनी कि घबराहट में न खो जाओ, बीते कल की बाते याद रखो, कि गलती दोहराओ नहीं, मगर इतना भी नहीं सोचो, कि आगे बढ़ी न पाओ, ये मानना बहुत जरूरी है, कि हम कितने ही बढ़े हो जाएं, हमसे गलती हो सकती है, अगर उसे रोकना है, तो ग्यान बढ़ाना होगा, और ग्यान ध्यान से हो जाता है, चलिए, ध्यान लगाएंगे, और अपने जीवन को संतुलित बनाएंगे, एक आराम दायक स्थिती में बेट जाएं, किसी कुर्सी पर या जमीन पर, पर ध्यान रहे, कि कमर हमेशा सीधी रहे, आखें बंद कर लें, चेहरे पर एक मंद मुस्कान रहने दे, एक लंबी गहरी सास भरें, और उसे अब मुस्से छोड़ते जाएं, हर सास छोड़ते हुए, शरीर को धीला करते जाएं, पेरों को, हाथों को, तल्वों को, दोबारा एक लंबी गहरी सास लें, जो पूरी च्छाती में पीठ में जा रही है, करदन सीधी कर लें, जबडे को धीला छोड़ दे, फिर से एक लंबी सांस भरें और इसे पूरे शरीर में पहुँचने दे, मस्तश्क में, चहरे में, हाथों में, पैरों में, सांस मूँ से छोड़ते हुए, हर हिस्से को पूरी तरह से आराम दायक स्थिती में जाने दे, शरीर में देखें कि कहीं और तनाव बना हुआ है क्या, अगर कोई भारी पर रुकावट महसूस हो, तो लंबी गहरी सांस लें, और इसे उस क्षेत्र में केंद्रत करें, सांस मूँ से छोड़ते हुए उस तनाव को धेरे धेरे पिघलता हुआ महसूस करें, दो तीन बार फिर से अपनी सहुलियत के अनुसार लंबी गहरी सांस लें, और शरीर को भेला छोड़ते जाएं, अब शरीर पिध्यान दे, कितना शान्त और शिथिल हो गया है, अपने भवों के बीच एक रोश्णी की कल्पना कीजिए, इसमें आप कहां हैं, उसे देखें, लेकिन एक दर्शक की तरह, जो इस चित्र को हर दृष्टी कौन से देख सकता है, अब इस कहानी को आगे बढ़ने दीजिए, उस नतीजे तक जो आपको डराती है या विचलित करती है, अब रुप जाएं, एक लंबी गहरी सांस भरें, इस पूरे चित्र को अब हम फिर से शुरू से देखेंगे, लेकिन इस बार हम इसका परिणाम अपने अनुकूल बना जिस तरह से पहले चलित्र में आपके डर सच होने की संभावना मुम्किन है, उसी तरह से जानिये कि ये परिस्थिती आसानी से, अच्छे समाधान से सुलजने की संभावना भी रखती है, तो अपने इस चलित्र को फिर से देखें, मगर इस बार खुद को इसकी वीर नायक की तरह देखें, जो हर डर, हर रुकावट को लांगते हुए आगे बढ़ता जा रहा है, अब इस भाव को पूरी तरह महसूस करें, कि कितना अच्छा लग रहा है, जब आप अपने डर को पीछे छोड़े जा रहे हैं, जब आप अपने शान्त धीर अजमन से, हर स्थिती क एक दर्शक की तरह नाप के सही कदम उठा के, आराम से सही अंत तक पहुचा रहे हैं, ये हर वक्त मुम्किन है, डर, घबराहट केवल यकीन का आभाव है, जब हम अपने शान्त मन से कोई योजना बनाते हैं, और फिर सकारात्मक्ता से उसे निभाते हैं, तो नतीजे हमेशा आश्चर्य चकित कर सकते हैं, ध्यान दोबारा अपनी सांस पे ले जाएं, और इसे और गहरा कर लें, अगर किसी जगा अंधकार है, तो क्या हम उससे लड़ते हैं, नहीं न, एक मामुली सदिया गहरे अंधकार को खत्म कर देता है, जहां प्रकाश होत अंधकार वहां नहीं रह सकता, लंबी गहरी सांस परिये और अपने शरीर में इस प्रकाश को भरने दीजिए, जानिये कि हम गलती से सीखते हैं, तो हमें आज सिर्फ अपनी समझ से उतना करना है जितना हम जान सके हैं, खुद को एक बच्चे की तरह देखें, और इस सह मे घबराए बच्चे को प्रेम दे, भरोसा दिलाए कि हर दिन हमें एक नई सीख और अनुभव देता है, अपने आप को ये बोले, मैं खुद को स्वीकार करता हूं, मैं अपने सारे फैसलों की जिम्मेदारी लेता हूं, मैं अपने आप को माफ करता हूं, मैं हर परिस्थिती में एक तर्शक की तरह अपने सारे विकल्प देखने में सक्षम हूं, मैं खुद पर यकीन करता हूं कि मैं आज इस वक अपना बहतरीन रूप बन रहा हूं, मैं अपने जीवन में सफलता का सुआगत करता हूं, मैं देखना चाहता हूं कि मैं अपने जीवन को और कितना खुशनुमा बना सकता हूं, मैं अतीत को धन्यवाद देता हूं, जो उसने मुझे अपनी कमी दिखाई, जिससे अब मैं पूरा करूँगा, मैं अपने दिमाग के लिए शुक्र गुजार हूं, जो मुझे घबराहट से ये दिखा रहा है, कि मैं शायद इस थिती के लिए तयार नहीं हूं, और मेरी रक्षा कर रहा है, मैं उसी दिमाग को दिये की लौ की तरहा इस्तिमाल करता हूं, जो अंधकार तुरंत खत्म कर देता है, और सिर्फ अद्भुत प्रकाश छोड़ जाता है, मैं खुद पर भरोसा करता हूं, और इस संसार को संचालित करने वाली उस दिव्वे शक्ती का अहवान करता हूं, कि मेरे हर फैसले, हर क्रिया, हर दिन में वो दिव्वे शक्ती प्रवाहित हो, और मुझे उत्तम विकल्प का चैन करने में सदा मदद करें, अपना ध्यान, अपने शरीर पर ले आएं, और देखें, कि आपके हाओ भाओ से, अब एक नया आत्म विश्वास छलक रहा है, लंबी गहरी सास लीजिए, और हर दिन सोने से पहले, इन वचनों को फिर से दोहराईएगा, जीत और सुक निश्चित है, निश्चित है, निश्चित है, अब उच्छन हम इस शक्ती को अपने अंदर बहने देंगे, बिल्कुल शात अपना ध्यान शरीर पर ले आए, कमर सीधी कर ले, इस सारी शक्ती को अपने अंदर समा ले, अब अपनी दोनों हथेलियों को आपस मेरा गड़िये, और इन्हें अपने आखो पर रखे, धीरे धीरे से अपने आखे खोलिये, एक नई धार्णा से जीना है आज का दिन, हर दिन धीरे धीरे बदलाव लाएगा